महिला कॉंग्रेस 2024 के लोग सभा चुनावों में महत्पोन भूमी का निभाएगी 2022 के परदेश विधान सभा चुनावों में जिस तरह महिला कॉंग्रेस ने कॉंग्रेस को सत्ता में लाने के लिए कंधे से कंधा मिला कर कारे किया उसी तरह सुखु सरकार की योजनाओं को घर घर तक पहुचाने का काम कर 2024 में लोग कॉंग्रेस को बहुमत देकर सत्ता में काविज करेंगे यह बात शिमला में महिला कॉंग्रेस परभारी सुनीता शेरावत ने कही उजवल हमाचल के लिए ब्यूरो रिपोर्ट शिमला बूत से लेके स्टेट लेवल तक की महिलाओं ने इलक्षन में भूत काम किया है और जिसका की रिजल्ट है कि आज हमारी सरकार है हमाचल परदेश में और मैं अपनी सबी बहनों को बहुत बदाई देती हूं और आप सब लोगों को भी बदाई देती हूं कि हम आज हमाचल परदेश में हमारी सरकार है और संग्ठन देखिए संग्ठन एक हमारा बहुत मैत्रपून ऐसा वो है कि जिसके बिना हमारी सरकार आ जाए तब भी हमें संग्ठन को हमेशा दुस्त और चुरूस रखना जरूरी है तो आज हमारी महिलाओं ने जो हमारी गरंटी थी आज हमारी महिलाओं का काम है वो गरंटी जो हमारी आब हमारे मानिय मुख्य मंतरी जी हमारे डिप्टी मुख्य मंतरी जी और हमारी पूरी कैबिनेट और हमारे सभी वरिष्ट नेताओं ने और हमारे जो नेशनल लीडर्स जो भी manifesto जो भी guarantee आप हमारी election से पहले रखे थी आज उन सब guarantee आफर जारा है तो आज हमारी हमेरी हमारी guarantee है धर गर्याया है जिनमें कि हमारी महिलावने जैसे विधान सभा में काम किया, ऐसे ही वो लोग सभा में काम करेंगी और अपनी बूत कमेटियां, अपने इलाके में ब्लोक, जिला, उन सब को मजबूत करने की अभी पहले भी मजबूत है, और भी जरूरत है, क्योंकि आगे में हमारा 24 में पी की, वो हमेशा कभी कहीं कोई मुद्दा ले आती है, इलेक्शन से पहले, कभी कोई मुद्दा ले आती है, बात उसकी निये बात ये है, कि राजनिती करन नहीं होना चाहिए, इस मुद्दे का राजनिती करन नहीं होना चाहिए, अगर ये मुद्दा, आप सीरियसली वो करते हैं वैसे हम अमरे हाइ कमांड का जो वह हम लोग kin होगा हम न लोग उसले ह montón ईसके पक्ष में विपक्ष में हैं तो हम लोग है हम लोग राजमिती करन यहांynn이드 आवी teammates तेरे के मुद्दे उठाके लेके आती है यह सब उनका स्टंट क्या है कि इलेक्शन 24 का तो वो राजनीती नहीं करनी चाहिए उनको इमाचल प्रदेश के विश्वस्निय ज्वेलर पूशिन ज्वेलर सोल